Hello everyone, welcome to my YouTube channel Minakshi Maths Classes. आज इस वीडियो में हम करेंगे क्वेश्चन नंबर फोर। ये आपका क्वेश्चन नंबर फोर है, चैप्टर टेन मैंने यहाँ लिखा हुआ, चैप्टर नंबर टेन Angles है, उसका हम करेंगे क्वेश्चन नंबर फोर। ठीक है, बुक में से ही करवा रही हूँ क्योंकि राइट करने में काफ़ी टाइम भी लगता है और ये बहुत छोटे क्वेश्चन है, बुक पर ही ईजिली हो जाएंगे। ठीक है, अब यहाँ पर देखो क्वेश्चन नंबर फोर में हमें क्या करना है, देखो क्या करना है, complete the following using the given figure. ये फिगर आपको देखनी है, इस फिगर को देख के यहाँ पर ये जो ब्लैंक स्पेस है आपको इनके आंसर देने हैं। ठीक है, सबसे पहले है vertex of angle one is, ये जो एंगल वन है मीन्स ये, ठीक है, मीन्स मैं यहाँ से इसको ऐसे इधर वाले को छुपा देती हूँ। ठीक है, अब आपको इधर वाला दिख ही नहीं रहा, तो एंगल वन आपको नज़र आ रहा है यहाँ से बी ए सी या फिर सी ए बी, इसका नेम क्या है, एंगल वन। ठीक है, अब आपको क्या बताना है, वर्टेक्स ऑफ एंगल वन। अब आप देखो ये वाली रे और ये वाली रे, ठीक है, कौन से पॉइंट पर मिली हुई है, ए पॉइंट पर। ठीक है, आपको दिख रहा होगा एंगल, ये एंगल, ये जो दोनों रे हैं ये आगे बढ़ रही है, ये वाली रे आगे बढ़ रही है, लेकिन इनका एंड पॉइंट कहाँ पर है, ए पर है। ठीक है, तो इनका वर्टेक्स क्या आएगा, ए। तो आपका जो ए पार्ट है क्वेश्चन नंबर फोर में ए पार्ट है, उसका आंसर क्या आ जाएगा, vertex of angle A is capital A. तो हम यहाँ लिखेंगे कैपिटल ए। नेक्स्ट है another name for angle two is, ये जो एंगल, अब के बारे में एंगल वन को तो मैंने यहाँ से छुपा दिया। ठीक है, अब ये जो एंगल टू है इसका और नेम हम क्या रख सकते हैं, देखो यहाँ डी से स्टार्ट हो, ए पर जाओ और फिर सी पर। ठीक है, बन जाएगा ना एंगल डी ए सी या फिर सी ए डी। ठीक है, एंगल को लिखने के यही टाइप होते हैं ना कि आप ये जो रे का एंड पॉइंट होते हैं, यहाँ रे पर ये जो पॉइंट दिए होते हैं इनसे स्टार्ट करना होता है। जैसे डी से स्टार्ट करते हो, डी से जाएंगे ए के घर पर, ए के घर से जाएंगे सी पर, या फिर सी ए डी, दोनों में से कोई सा भी स्टार्ट कर लो। तो मैं यहाँ से स्टार्ट कर रही हूँ डी ए सी, तो इसका आंसर आ जाएगा डी ए सी। ठीक है, ये लिख लो और उल्टा भी करके लिख सकते हैं C A D, angle C A D, दोनों में से जो भी लिखोगे दोनों ही ठीक होंगे। ठीक है, नेक्स्ट है मेरे पास C, another name for angle one plus angle two is, angle one और टू, देखो ये इतना सा एंगल वन था, ये इतना सा एंगल टू था, लेकिन इन्होंने क्या कर दिया, प्लस कर दिया, मतलब जोड़ दिया। तो अगर जोड़ देंगे इस वाले एंगल को और इस वाले एंगल को जोड़ देंगे तो ये कंप्लीट ये वाला एंगल बन जाएगा, मतलब बीच वाला क्या है, बीच वाली चीज़ हट गई, बीच में ये जो रे थी ये हट गई, क्योंकि अब दोनों को प्लस कर दिया तो ये ये वाला एंगल बन जाएगा। ठीक है, दो चीज़ है ना, देखो मैं आपको इससे दिखाती हूँ, एक एंगल तो ऑरेंज पेपर से बना है, एक तो ऑरेंज पेपर से बना है और एक आपका ग्रीन पेपर से। ठीक है, अब ऑरेंज अलग है, यहाँ पर अलग था और ग्रीन अलग था, लेकिन मैंने पेपर को जोड़ दिया तो मेरा एंगल यहाँ से आएगा, यहाँ से ऐसे और फिर यहाँ पर इस तरह। ठीक है, तो यहाँ पर हमारा भी ऐसे हुआ है, यहाँ से जो बीच वाली चीज़ थी ये तो गायब हो गई है। तो अब आपके पास ये जो पूरी कंप्लीट आ गया है। ठीक है, आपको इसका बताना है another name for angle one plus two is. ठीक है, तो ये वन प्लस टू के लिए आपका पूरा, थोड़ा सा इसको सेट कर लेते हैं।
ठीक है, तो ये वन प्लस टू का अलग से अगर हम कोई दूसरा नेम देना चाहेंगे तो क्या आएगा, यहाँ से स्टार्ट करो बी ए डी, ठीक है, बी ए डी या फिर डी ए बी, दोनों ठीक होंगे। ठीक है, तो लिखेंगे B A D angle B A D, और दूसरा क्या लिख सकते हैं, बी ए डी लिख लो या डी ए बी। एंगल को पढ़ने के दो तरीके होते हैं, बी ए डी या फिर डी ए बी, दोनों ठीक हैं। ठीक है, नेक्स्ट है D common arm of angle one and two. अब आप यहाँ देखो, अगर मैं इसको छुपा दूँ, ठीक है, एंगल वन में ये वाली आर्म भी यूज़ हुई है और ये वाली आर्म भी यूज़ हुई है। ठीक है, अगर इसको छुपा दूँ, ठीक है, तो एंगल टू में ए सी भी यूज़ हुई है और ए डी। तो इन आर्म में से ये जो ए सी है, जो ये बीच में है, ये आपकी एंगल वन के लिए भी है और यही आर्म आपकी एंगल टू के लिए भी। तो ये आपकी क्या है, ए से सी आपकी कॉमन आर्म है। तो यहाँ पर क्या लिखोगे, ए सी। नेक्स्ट है angle one and angle two are dash angle. अब आप देखो एंगल वन और टू ये जुड़े हुए एंगल है ना, देखो इस तरीके से ऐसे ही जुड़े हुए हैं ना, ये इनकी कॉमन आर्म है और ये और ये नॉन कॉमन आर्म है। ठीक है, और कॉमन वर्टेक्स यहाँ पर है, कॉमन वर्टेक्स ए है। ठीक है, तो ये जुड़े हुए एंगल हैं यहाँ पर इस तरीके से, और बी कॉमन आर्म बीच में आ रही है। ठीक है, तो ये आपके कैसे एंगल हो जाएंगे, एडजेसेंट एंगल। तो हम यहाँ लिख देंगे adjacent, A D J A C E N T, adjacent angles. ठीक है, तो यहाँ पर इस वीडियो में मैंने आपको क्वेश्चन नंबर फोर करवाया है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव भी इसी के साथ ही कर लेते हैं। देखो इसमें क्या है, वाइल डूइंग ड्रिल, अब एक कोई एक ड्रिल है, Rohan was asked to about turn, Rohan को बोला गया कि आप turn low. After two minutes he was again asked to turn about, और उसको दो मिनट के बाद बोला गया कि आप दो मिनट के बाद दोबारा से एक बार और टर्न करो। How many degrees did turn Rohan turn in the activity. अब आपको बताना है कि रोहन ने कि how many degrees did Rohan turn in this activity, ये जो एक्टिविटी है इसमें रोहन ने कितना टर्न किया है। तो यहाँ से देखिए एक बार मैं आपको पूरा क्लियर बताऊंगी। While doing drill Rohan was asked to turn. अब आप यहाँ देखो, जैसे मान लीजिए कि आपकी असेंबली हो रही है, ठीक है, आप प्रेयर कर रहे हो, ठीक है, प्रेयर में मान लीजिए, मैं आपको पेंसिल से बताऊंगी क्योंकि मेरे पास यहाँ कोई टॉय नहीं है कि जिससे मैं किसको खड़ा करके दिखा दूँ, ठीक है। मान लीजिए कि आप ऐसे प्रेयर में ऐसे खड़े थे कि आपका फेस उधर है, यहाँ पे जिस तरफ पेंसिल का फेस है आप भी यही मान लीजिए, ठीक है, उस तरफ फेस है, ठीक है। आपको मिस जो आपके स्पोर्ट्स टीचर है उन्होंने कमांड दी कि टर्न, आप टर्न करते तो आप अपना फेस पीछे की तरफ ऐसे करके खड़े हो जाओगे, यही होता है ना, ठीक है, ऐसे खड़े हो गए। अब उन्होंने बोला after two minute he was again ask to about turn, दो मिनट के बाद सभी बच्चों को फिर से एक बार कमांड दी गई कि टर्न, फिर अब के बार बच्चे फिर दोबारा से उसी तरफ फेस करके खड़े हो जाएंगे। अब उन्होंने बोला है how many degrees did Rohan turn in the activity. अब आप देखो आप खुद को ही मान लो, आप जैसे आप खुद ही खड़े हो, आप उधर फेस करके खड़े थे, ठीक है, आप ऐसे घूम के अगली बार आपने इधर फेस कर लिया, ठीक है। दो मिनट के बाद आपको दोबारा कहा गया कि टर्न, आप उसी पोजीशन में आ गए, ठीक है, जिसमें आप थे स्टार्टिंग में। अब आप ये बताओ, आप पहले मैं इसको एक बार देखो दोबारा से, इधर खड़े थे, एक कंडीशन में इधर पहुँचे और अगली कंडीशन में वापस वहाँ चले गए, तो एक पूरा चक्कर नहीं कंप्लीट हो गया, आधा चक्कर एक टर्न में हुआ, ठीक है, और आधा चक्कर एक में हुआ, ठीक है, तो कंप्लीट वन टर्न हो गया, पूरा एक गोल हम घूम गए। तो उसमें हम कितने डिग्री का एंगल कंप्लीट कर लेते हैं, उसमें हम कर लेते हैं how many degrees did Rohan turn in this activity, तो टोटल वो कितने डिग्री का एक कंप्लीट एंगल उसने किया है, ठीक है, और कंप्लीट एंगल हमारा कितना होता है थ्री सिक्सटी का, तो इसका आंसर आ जाएगा थ्री सिक्सटी डिग्री, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने आपको क्वेश्चन नंबर फाइव करवाया है। नेक्स्ट क्वेश्चन मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में करवाऊंगी। Thank you so much.